वेल, आज जो आप ये Trading Strategy सीखने वाले हैं, जिसे आप या तो बोल सकते हैं Brahmastra Trading Strategy या फिर जैसे मैं बोलता हूं Triple Confirmation Intraday Strategy. अब मैं Intraday क्यों बोल रहा हूं? वेल, इस स्ट्रैटेजी को ना सिर्फ Intraday, आप चाहें तो स्विंग Trading या पोजिशनल ट्रेड्स के लिए भी यूज कर सकते हैं, बट Intraday के लिए आप लोग काफी टाइम से डिमांड कर रहे थे कि आपको एक एक्सक्लूसिव स्ट्रैटेजी चाहिए। वेल, ये चीज़ मैं बताना चाहूँगा कि इस स्ट्रैटेजी को आज से पहले मैंने कहीं पर भी डिस्क्लोज नहीं किया है, कहीं पर भी शेयर नहीं किया है। इस स्ट्रैटेजी को मैं खुद इंप्लीमेंट करता हूं और इस स्ट्रैटेजी के जो रिजल्ट्स हैं वो ज़बरदस्त हैं। अगर आप रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो की बात करोगे ना, तो इस स्ट्रैटेजी को अगर आप यूज़ करते हो तो आपका स्टॉप लॉस बहुत कम होता है और आपको प्रॉफिट्स बहुत ज़्यादा मिल सकते हैं। वेल, अभी मैं जो बोल रहा हूँ उसे मैं आपको एग्जैक्टली अभी कंप्यूटर स्क्रीन पर दिखाने वाला हूँ। इस स्ट्रैटेजी को आप जितना मर्जी बैक टेस्ट करके देख लीजिएगा, ये स्ट्रैटेजी आपको हमेशा काम करते हुए दिखेगी। चाहे आप nifty में Trade करते हो, चाहे bank nifty में, आप किसी भी stock पर लगा के देख लीजिए। In fact forex and crypto के अंदर भी ये स्ट्रैटेजी आपको काम करते हुए दिखेगी। अब मैंने काफी ज्यादा वैल्यू बना दी है स्ट्रैटेजी की, अब टाइम आ गया स्ट्रैटेजी आपको दिखाने का। बट एक चीज मैं आपको बताऊंगा, इस स्ट्रैटेजी को सीखने के बाद आप सबसे पहले आप पेपर Trade करके देखिएगा और खुद बैक टेस्ट करके देखिएगा कि क्या ये स्ट्रैटेजी सच में आपके लिए काम कर रही है। Because आज जो स्ट्रैटेजी आप सीखेंगे, this is going to be a very unique strategy for you. बहुत सिंपल है एंड इफेक्टिव है। सो here we go.
चलिए अब आपको ये Brahmastra Strategy सिखाई देते हैं। यहाँ पर देखिए, मैंने अभी bank nifty का फ्यूचर्स का चार्ट खोला हुआ है। अभी आप यहाँ पे bank nifty के एग्जाम्पल लीजिए, nifty का लीजिए, या आपका जो भी फेवरेट stock है। इस स्ट्रैटेजी की बैक टेस्टिंग में आपको जो आप stock बोलेंगे उस पर करके दिखा दूंगा। यहाँ पर अभी हम देखते हैं जो हम समझना चाहते हैं ये स्ट्रैटेजी किस तरीके से काम करती है। इस स्ट्रैटेजी को समझने से पहले आपको यहाँ पर तीन इंडिकेटर्स के बारे में समझना पड़ेगा। ये तीन ऐसे technical indicators हैं जो आप अपने चार्ट पर भी अप्लाई कर सकते हो और आज से आप रिजल्ट देखना शुरू कर सकते हो। नंबर वन, आप यहाँ पर देखिए, आपको एक, अ, यहाँ पर इंडिकेटर दिख रहा है super trend. मैं super trend को हटा देता हूँ। अब आपको देखिएगा super trend में आपको एक green line and red line दिख रही है। अभी इतना समझना ज़रूरी है, super trend हमने लगाया। दूसरा यहाँ पर हमने vwap लगाया, ये vwap की ब्लू कलर की लाइन आपको दिख रही है। ये इंडिकेटर्स में जाके आप इस तरीके से लिख सकते हैं, आपको vwap मिल जाएगा, आपको super trend मिल जाएगा। आपको सिमिलरली हमने लास्ट लगाया हुआ है macd, यहाँ पर देखिए नीचे macd को मैं हटा देता हूँ, लगा देता हूँ, आपको दिख रहा है ये macd है। अब ये जो तीन इंडिकेटर्स हैं ये आपको क्या बताने की कोशिश करते हैं, इनके हिसाब से हम कैसे Trade करते हैं, पहले हम ये समझ लेते हैं, फिर मैं आपको स्ट्रैटेजी के बारे में बताऊंगा। अभी देखिए लाइव मार्केट चल रही है, इस स्ट्रैटेजी ने बहुत ज़बरदस्त काम किया आज भी। इनफैक्ट बैक टेस्टिंग में आपको डेटा भी दिखेगा कि ये आपको हमेशा काम करती हुई दिखेगी, कब काम नहीं भी करेगी ये भी मैं आपको इस वीडियो के एंड में बताऊंगा। अब यहाँ पर आप देखिए, सबसे पहले जब हम super trend की बात कर रहे हैं, Super trend एक ट्रेंड फॉलोइंग इंडिकेटर है। ये आपको ये बता देता है कि अभी ट्रेंड क्या चल रहा है। अब एग्जाम्पल के लिए आपको यहाँ पर ये एक एरो दिख रहा है, आपको ये रेड एरो दिख रहा है। सिमिलरली आपको यहाँ पर एक ग्रीन एरो दिख रहा है। मैं ये फुल स्क्रीन कर देता हूँ, आपको और इजीली दिखेगा। अब यहाँ पर अगर आपको ये रेड एरो दिख रहा है, ये ग्रीन एरो दिख रहा है, ये आपको क्या बताने की कोशिश करता है, डिपेंडिंग आपने कितने टाइम फ्रेम पर इसे लगाया हुआ है। एग्जाम्पल के लिए मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ। आप अगर टाइम फ्रेम देखेंगे, यहाँ पे पाँच मिनट का हमने टाइम फ्रेम लिया हुआ है, मतलब एक कैंडल पाँच मिनट में क्या हुआ दिखा रही है। सिमिलरली दस मिनट, पंद्रह मिनट, तीस मिनट आवर या डेली हम यहाँ पे कैंडल्स लगा सकते हैं और चार्ट में हम देख सकते हैं अलग अलग टाइम फ्रेम्स पे। अब इससे क्या पता लगता है, कई लोग सवाल पूछते हैं कि अगर हम Intraday Trading कर रहे हैं तो कौन सा कैंडल देखना बेस्ट रहेगा। आप पाँच मिनट या पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पर आप देख सकते हैं चार्ट को। यहाँ पे मैं पाँच मिनट के हिसाब से लगा देता हूँ। अब मैं आपको ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि ये super trend आपको ट्रेंड बता देता है कि अभी ट्रेंड क्या चल रहा है। अब देखिए यहाँ पर इस कैंडल में यहाँ पे super trend ने सिग्नल दिया कि ट्रेंड हो गया है डाउन ट्रेंड। अब डाउन ट्रेंड का मतलब है कि आप बेच दो। क्या मैं सिर्फ super trend के कहने पे बेच दूं? ये तो हुआ सिर्फ मैं एक ट्रेंड को यहाँ पे एक सिग्नल जनरेट हुआ और उसके हिसाब से एक एक्शन ले रहा हूँ। बट मैंने जैसे आपको बताया कि हम Triple Confirmation के बाद ही Trade करेंगे। इनफैक्ट मैं आपको लास्ट में एक सबसे ज़बरदस्त चीज़ भी बताने वाला हूँ, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। यहाँ पर super trend ने एक सिग्नल दिया, नीचे देखिए यहाँ पर कुछ लाइंस आपको दिख रही हैं, एक ब्लू लाइन दिख रही है, एक रेड लाइन दिख रही है। तो ये जो ब्लू लाइन होती है इसे हम फास्ट लाइन कहते हैं, जो रेड लाइन होती है हम इसे स्लो लाइन कहते हैं। ये कुछ नहीं है, ये एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेजेस है। macd का मतलब होता है मूविंग एवरेजेस कन्वर्जेंस डाइवर्जेंस। तो अब हमें यहाँ पर क्या देखना होता है, सबसे पहले हम बात कर रहे हैं क्रॉसओवर की। जब ब्लू लाइन, यहाँ पर कोई और एग्जाम्पल के साथ पहले आपको दिखाता हूँ, जब हमारी ब्लू लाइन रेड लाइन को नीचे से क्रॉसओवर करती है, एग्जाम्पल इस केस में ब्लू लाइन ने नीचे से रेड लाइन को क्रॉसओवर किया, तो इसका मतलब होता है कि यहाँ पर एक आपको क-, अ, सिग्नल जनरेट होता है कि आप चाहें तो खरीद सकते हैं। जैसे हमने अभी एग्जाम्पल लिया था, एग्जाम्पल पर आ जाते हैं कि अगर ब्लू लाइन ने नीचे से इंटरसेक्ट किया है रेड लाइन को, तो यहाँ पर एक सिग्नल जनरेट होता है कि आप खरीद सकते हैं। इसके साथ हमारा दूसरा कंफर्मेशन हमें देगा हमारा super trend. अगर हमारा super trend भी कह रहा है कि खरीदो, तो ये मेरा डुअल कंफर्मेशन हो गया। बट क्या मैं अब खरीद लूँगा? मेरा तीसरा सवाल आता है कि यहाँ पर देखिए एक vwap की लाइन है। ये vwap आपको फ्यूचर्स के चार्ट पर दिखता है क्योंकि वॉल्यूम्स आपको फ्यूचर्स में दिखते हैं। अगर आप सिर्फ bank nifty का चार्ट लगाएंगे, मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ कि अगर मैं सिंपली bank nifty खोल देता हूँ, ओके, तो आप bank nifty पर देखेंगे कि vwap नहीं दिखेगा आपको। जस्ट, जस्ट अ सेकेंड, ये देखिए vwap की लाइन नहीं आएगी क्योंकि वॉल्यूम्स हमें bank nifty में नहीं दिखते, हमें bank nifty के फ्यूचर्स में दिख जाएंगे।
Just a second, nifty bank लिखना पड़ेगा। ओके, सो इसके फ्यूचर्स में हमें यहाँ पर vwap की लाइन दिखती है। अब ये vwap की लाइन हमें क्या बताती है, मैं वहीं पर आ जाता हूँ जहाँ पर हम थे, so that you will understand the things better. Example हमारा वैसे तो कोई और था, बट यहाँ से भी हम ले सकते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर भी एक क्रॉसओवर आपको दिख रहा है कि नीचे से, अ, रेड लाइन को इंटरसेक्ट कर रही है, यहाँ पे क्रॉसओवर हो रहा है आपका ब्लू लाइन, और नेक्स्ट कैंडल में, इस कैंडल में इंटरसेक्शन हुआ, नेक्स्ट कैंडल में हमें Super Trend ने बोला आप खरीदो। तो हमारा यहाँ पर ऑब्जेक्टिव क्या है कि जब हम खरीदें तो ये हमें vwap पहले बता देता है कि जो वॉल्यूम वेटेड एवरेज प्राइस है, vwap का मतलब है वॉल्यूम वेटेड एवरेज प्राइस, ये हमें गाइड करता है कि राइट एंट्री क्या होगी और हमारे लिए राइट स्टॉप लॉस क्या होगा। अब इसका मतलब क्या है, देखिए प्राइस को जनरली vwap के पास आना होता है। आप देखेंगे पूरे दिन के Trading के अंदर भी जो प्राइस है वो vwap के पास जाएगा। अगर वो vwap से दूर निकल गया, एग्जाम्पल यहाँ पर देखिए ये vwap नीचे है, प्राइस कितना ऊपर है, बट ये एक टेंडेंसी है कि प्राइस vwap के पास आएगा। तो अगर आप इस चीज़ को समझ रहे हैं यहाँ पर, तो आप इस स्ट्रैटेजी को काफ़ी हद तक अब समझ गए हैं। अगर मुझे macd ने बोला खरीदो, मुझे Super Trend ने बोला खरीदो, तो अगर यहाँ पर एक सिग्नल जनरेट हुआ कोई बात नहीं, नेक्स्ट, अ, कैंडल के अंदर यहाँ पर Super Trend ने भी एक सिग्नल जनरेट किया कि आप खरीद सकते हैं। और vwap के पास, मतलब vwap के पास प्राइस है तो मैं एंट्री ले सकता हूँ, दूर है तो नहीं लूँगा। बट अगर vwap से नीचे है तो ये तो और अच्छा है। क्यों अच्छा है? क्योंकि जो प्राइस है वो vwap के पास जाएगा। तो अगर प्राइस पहले ही नीचे है, लो नीचे है, तो प्राइस ऊपर जाने की कोशिश करेगा। ये यहाँ से एक और पता लगता है मुझे, ये एक और सिग्नल है। तो अगर प्राइस यहाँ पर एग्जाम्पल, तो वो vwap के पास भागने की पूरी पूरी कोशिश करता है। ये कितनी बड़ी कैंडल बनी है आपके सामने। सो, अगर प्राइस नीचे जा रहा है तो vwap के पास जाने की कोशिश करता है। बट हमें ये भी देखना है कि हमारे macd ने हमें क्या बोला, ट्रेंड कौन सा चल रहा है। अगर ट्रेंड यहाँ पर चल रहा है, एग्जाम्पल यहाँ पे डाउन ट्रेंड चल रहा है, तो यहाँ पर मैं बाय नहीं करूँगा। अब ये जो एग्जाम्पल है, इस तरीके से आप बैक टेस्ट करते हुए कितने भी एग्जाम्पल ले सकते हो। अभी हम खरीदने की बात कर रहे हैं, फिर हम बेचने की भी बात करेंगे। हम यहाँ पर थे, जो हमारा लास्ट एग्जाम्पल था, तो यहाँ पर आपने देखा कि एक क्रॉसओवर हुआ, नीचे से इंटरसेक्ट किया रेड लाइन को, Super Trend ने बोला खरीदो, सिग्नल आया। और देखिए अगर आपकी एंट्री यहाँ पर कहीं पर भी थी तो प्राइस क्या होगा, प्राइस जनरली vwap के पास तो आएगा, तो प्राइस ने ऊपर जाना ही है, ये भी हमें पता लग गया। अब यहाँ पर अभी हम क्रॉसओवर देख रहे हैं macd का, हमें डाइवर्जेंस भी देखना होता है, तो उसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। तो यहाँ तक I hope आपको चीज़ें समझ आ गई होंगी। अब इसके बाद देखिए, अगर आपने यहाँ पर कहीं पर भी बाइंग करी, तो आपका टारगेट क्या होगा और आपका स्टॉप लॉस क्या होगा, इसे समझना ज़रूरी है। अगर आपकी बाइंग ही यहाँ पर आ रही है तो अब आपने macd के एक क्रॉसओवर में खरीदा था, जब ब्लू लाइन ने इंटरसेक्ट किया था रेड लाइन को नीचे से, बट जब रेड लाइन को ब्लू लाइन ऊपर से क्रॉसओवर करती है, ऊपर से निकलती है, तो यहाँ से डाउन ट्रेंड की शुरुआत हो सकती है। तो इसका मतलब क्या है कि यहाँ पर आप बेच सकते हैं। तो अगर आपने यहाँ पर कहीं भी खरीदा था और आप इस कैंडल पर जाकर जहाँ पे, अ, क्रॉसओवर हो गया है आप यहाँ पर सेल करते तो you made a huge profit. अगर आपने options में Trade किया या आपने Intraday Trade किया, यहाँ पे एग्जांपल bank nifty का है तो आपने फ्यूचर्स में Trade किया, फ्यूचर्स का हम देख रहे हैं, सो आपको एक अच्छा प्रॉफिट मिलता। अब मैंने क्योंकि बोला इसकी आप बैक टेस्टिंग कहीं पर भी कर सकते हैं, यहीं पर हम देख लेते हैं। तो आप चाहे कितना भी पीछे आ जाइए, अगर आपको यहाँ पर क्रॉसओवर दिख रहा है, आपको क्रॉसओवर दिखा, बट क्या आपको super trend ने बोला कि बेच दो? नहीं, super trend ने यहाँ पर जाके बोला कि बेच दो। आप चाहें तो यहाँ पे फॉलो कर सकते थे क्योंकि ये कंटिन्यू चल रहा है, बट हमारे लिए बेस्ट क्या होगा कि क्रॉसओवर भी साथ ही हुआ हो और प्राइस अगर हम बेच रहे हैं, अब यहाँ पर एक एग्जाम्पल आ जाता है बेचने का, तो अभी मैं एक रीसेंट एग्जाम्पल ही ले लेता हूँ, एग्जाम्पल आज का ही ले लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए, अब आप अब यहाँ पर अभी तक चल रहा था अप ट्रेंड, इसके बाद एक super trend ने सिग्नल जनरेट किया कि आप बेच सकते हो। क्या macd में क्रॉसओवर देखा? बिल्कुल देखा जी, macd में क्रॉसओवर भी उसी कैंडल पे बना है जिस कैंडल पे super trend बोल रहा है कि आप बेच सकते हो। अब यहाँ पर देखिए, जब मुझे दो कंफर्मेशन मिले, तीसरा मुझे vwap को देखना है कि मेरी एंट्री राइट हो। एंट्री राइट का मतलब क्या है कि अगर आपका प्राइस vwap से ऊपर है, vwap के पास है, तो इसका मतलब क्या, अगर प्राइस ऊपर की तरफ है तो यहाँ पर क्या होगा कि प्राइस तो vwap के पास जाएगा तो प्राइस तो गिरेगा। अगर प्राइस यहाँ पर था तो यहाँ से उसे vwap के पास आना है। अगर vwap के पास आना है इसका मतलब है कि आपकी एक राइट एंट्री हो सकती है, बट आप कंफर्मेशन का भी वेट कर सकते हो कि जो नेक्स्ट कैंडल है वो पिछली कैंडल का लो ब्रेक कर रही है क्या। तो आप कंफर्मेशन के बाद Trade करते हो, इट इज़ इवन बेटर, कोई इशू नहीं है। आपकी पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे कैंडल बनी थी, दूसरे पाँच मिनट में कंफर्मेशन मिल गई कि हाँ जी लो ब्रेक हो गया है, सो अब आपकी एंट्री करेक्ट है। और आप कब तक बने रहेंगे? जब तक बने रहेंगे जब तक दोबारा से नीचे क्रॉसओवर नहीं होता। सो, आज के ही दिन जब मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूं तो आप देखिए कि इस स्ट्रैटेजी ने कितना बढ़िया काम किया। आप कभी भी देख लीजिए, अगर मैं यहाँ पर बात करता हूँ, इस कैंडल में क्रॉसओवर हुआ, ठीक है, क्रॉसओवर हुआ, क्रॉसओवर होने के बाद super trend ने बोला खरीदो। अब एक बात देखिए, यहाँ पर super trend ने बोला खरीदो, अब स्टॉप लॉस यहाँ पर समझाना ज़रूरी है आप लोगों को, क्योंकि देखिए प्राइस ऊपर जाने के बाद नीचे भी आया है, तो एंट्री क्या vwap के पास हो रही है? आप कहेंगे नहीं जी vwap के तो बहुत नीचे हो रही है, बट क्या ये सही है? बात है कि हाँ जी ये सही है। क्यों सही है? क्योंकि vwap के नीचे है प्राइस, तो vwap के पास तो जाने की पूरी कोशिश करेगा और अगली कैंडल में ऐसा हुआ भी। अब उसके बाद क्या होता है कि प्राइस थोड़ा सा नीचे गिरता है, आपको दिखता है कि जो ब्लू लाइन है ऑलमोस्ट क्रॉस ओवर करने वाली थी उसने किया नहीं और ट्रेंड चेंज नहीं हुआ है, तो हम अपनी पोजीशन में बने रहेंगे। अब एक चीज़ और है, आपका स्टॉप लॉस क्या होगा? जनरली होता क्या है, जिस कैंडल में आप एंट्री कर रहे हो उससे पिछली कैंडल के आप लो का स्टॉप लॉस लगाते हो, तो आप चाहें तो इस कैंडल के नीचे का आप लो का स्टॉप लॉस लगा के ट्रेड कर सकते थे, जो कि लो टच नहीं हुआ। अगर हुआ तो आप बिल्कुल बाहर निकल जाइए। क्यों निकल जाइए? आप यहाँ पर लॉस वाली पोजीशन को कैरी नहीं करेंगे। अगर स्टॉप लॉस हिट हो गया तुरंत बाहर निकलो। क्यों? क्योंकि आप यहाँ पर रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो देखिए कितना ज़बरदस्त बनता है। मतलब अगर मैं आपको बोल रहा हूँ कि इस कैंडल में या इस कैंडल से आप एंट्री कर रहे हो, अगर आप मैं कहता हूँ इसी कैंडल से आप एंट्री कर गए तो पिछली कैंडल के हाई का आपने स्टॉप लॉस लगा दिया। अब अगर ये हाई ब्रेक नहीं हुआ तो आप देखिए यहाँ पर स्टॉप लॉस कितना छोटा था और रिस्क अगर इतना कम था तो रिवॉर्ड देखिए कितना बड़ा था। तो अगर आप यहाँ से मान लीजिए यहाँ पर कहीं पर भी आप एंट्री करते, तो अगर आपने यहाँ पे एंट्री करी एग्जाम्पल के लिए, एग्जाम्पल ले रहे हैं कि आपने 35,400 पे एंट्री करी होती, पैंतीस चार सौ पे एंट्री करी है, तो अभी रेट आ गया पैंतीस एक सौ, तीन सौ पॉइंट एक दिन में। अब बात इसकी नहीं कि तीन सौ पॉइंट एक दिन में रोज मिलेंगे, आपको ये देखना है कि तीनों का जो मेरा Triple Confirmation है कितनी बार हो रहा है। एग्जाम्पल यहाँ पर आपको क्रॉसओवर देखा, आपको क्रॉसओवर देखा, बट क्या super trend ने बोला? नहीं बोला। इस कैंडल में बोला? नहीं बोला। इस कैंडल में जाके बोला, एनीवेज ठीक है, इस कैंडल में बोला। इसके बाद क्या हम vwap के पास हैं, दूर हैं? आप कहेंगे दूर है, बट सेलिंग के लिए this is good because price तो vwap के पास जाने की पूरी कोशिश करेगा। और ये कैंडल काफ़ी नीचे तक भी गई है इनफैक्ट। तो कहने का मतलब क्या है कि अगर आपको राइट एंट्री मिलती है, अब मान लीजिए आपने यहीं पर एंट्री ली होती तो आपका इसके हाई का स्टॉप लॉस था, कितना छोटा स्टॉप लॉस था। और अगर आप टारगेट की बात करेंगे, जब तक मैंने बोला कि दोबारा से आपको क्रॉसओवर नहीं दिख रहा, मतलब यहाँ पर जाके कहीं जाके क्रॉसओवर आया, क्रॉसओवर हो गया, आप बाहर निकल जाओ, तो you made good profit. And आप इसकी बैक टेस्टिंग आप कितनी भी कर लीजिए, आप अपने आप कीजिए। यहाँ पर क्रॉसओवर हुआ बट क्या ट्रेंड चेंज हुआ? नहीं हुआ, तो एंट्री नहीं बनती। यहाँ पर क्रॉसओवर हुआ, क्या यहाँ पर कंफर्मेशन आया super trend का? आया, तो उसके बाद एंट्री बनती है। आ, कितना भी पीछे आ जाइए, मैं कहूँगा यहाँ पर आप आ जाते हैं, यहाँ पर, यहाँ पर आपका क्रॉसओवर हुआ, बट क्या super trend ने बोला? अभी नहीं बोला। जब super trend बोल रहा है तो उसके बाद हमें ये भी देखना है कि जो vwap है वो कितना दूर है और कितना पास है। और बेस्ट क्या है कि जब क्रॉसओवर हुए तभी Super Trend सिग्नल जनरेट करे। तो यहाँ पर नहीं किया, हम नहीं करेंगे, मतलब we can avoid the trades. हमें हर बार Trade करना ज़रूरी नहीं है कि Trade करना ही करना है। तो अब एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर आपको क्रॉसओवर हुआ, अगर आपको एक दो कैंडल्स के बाद, दो तीन कैंडल्स के बाद भी दिख जाता है कि चलो Super Trend ने चेंज कर दिया, आप चाहे तो एंट्री ले सकते हैं। बट बेस्ट सिनेरियो क्या है कि जब क्रॉसओवर हो तभी आपको Super Trend भी बोल दे कि हाँ जी ट्रेंड चेंज हो गया, जैसे इस कैंडल में हुआ, तो यहाँ पर एंट्री बन सकती है। और यहाँ पर इस कैंडल में देखिए जाकर आप बाहर निकल सकते थे। तो अगर आप इस, इस तरीके से Trade करेंगे तो इसके आप समझना है कि हमारे फ़ायदे और नुकसान क्या-क्या हैं। एक सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि ठीक है, पोटेंशियल अगर आप देखेंगे probability of winning it is huge, but उसके लिए मार्केट को एक ट्रेंड को फॉलो करना चाहिए। अगर मार्केट किसी ट्रेंड में, देखिए यहाँ पे साइडवेज ट्रेंड है तो इसमें आप बहुत ज़्यादा प्रॉफिट नहीं बनाएंगे। साइडवेज मार्केट में this is the only thing कि साइडवेज मार्केट में स्ट्रैटेजी बहुत अच्छी काम नहीं करती। बट जब आप एक ट्रेंड के हिसाब से Trade कर रहे हैं, देखिए यहाँ पर, यहाँ पर क्रॉसओवर हुआ, बट क्या Super Trend ने सिग्नल दिया? नहीं दिया। Super Trend ने सिग्नल बहुत बाद दिया। आप Trade नहीं करोगे, आप छोड़ सकते हो, क्योंकि Super Trend साइडवेज मार्केट में बहुत जल्दी चेंज होता है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर बोल रहा है खरीदो, थोड़ी देर बाद में बोल रहा है बेचो, तो आप फंस सकते हो क्योंकि Triple Confirmation नहीं आया। अगर Triple Confirmation आएगा तभी आप Trade करेंगे। यहाँ पर देखिए क्रॉसओवर हुआ, Super Trend ने बोला ट्रेंड चेंज हो गया, आप एंट्री कर लोगे। कब तक? जब तक क्रॉसओवर नहीं हो रहा। तो आप देखिए रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो आप देख रहे हैं कितना amazing risk to reward ratio आता है यहाँ पर। बट अगर आप यहाँ पे Trade करते सिर्फ Super Trend के बोलने पे तो आप फंस जाते। क्यों फंस जाते? आप कहीं ना कहीं एंट्री ले लेते और उसके बाद प्राइस नीचे जा रहा था। तो ये, ये सिर्फ एक Super Trend आपको फंसा सकता है। बट Triple Confirmation के हिसाब से Trade करने में चांसेस हैं कि आपका नुकसान बहुत कम होगा, आपके प्रॉफिट ज़्यादा होंगे। तो हम किस तरीके से Trade करने वाले हैं, अब यहाँ पर मैंने एग्जाम्पल bank nifty का लिया था, आप किसी का भी एग्जाम्पल ले लो, आप रिलायंस का एग्जाम्पल ले लो। मैं यहाँ पे आपको रिलायंस का दिखा देता हूँ। हम रिलायंस का चार्ट खोल लेते हैं। ओके, सो हमने रिलायंस का चार्ट खोला, पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे सेम मेरे इंडिकेटर्स लगे हुए हैं। यहाँ पर सिग्नल जनरेट हुआ कि Super Trend ने बोला बेचो, नीचे macd ने बोला बेचो, और मैंने बोला vwap से बहुत ऊपर प्राइस है, हमारे लिए बढ़िया है, vwap से ऊपर है, vwap के पास जाएगा, नीचे गया, प्राइस गिरा, आपने मान लीजिए यहाँ पे बेचा था चौबीस सौ तीस के आसपास एग्जाम्पल आपने बेचा, ऑल राइट, मार्केट गिरी है यहाँ से। इसी तरीके से जब बाइंग सिग्नल जनरेट होता है, यहाँ पे क्रॉसओवर हुआ बट बाइंग सिग्नल नहीं आया, बाद में आया, एंड ट्राई कि एग्जैक्टली सेम आए, कुछ कैंडल्स के बाद आया, आप चाहें तो कर सकते हैं trade, but you can avoid those trades also, क्योंकि ज़रूरी थोड़ी है कि मुझे सिर्फ रिलायंस में Trade करना है। जहाँ पे बढ़िया हमारे तीनों इंडिकेटर्स हमारे लिए काम कर रहे होंगे हम वहीं पर Trade करेंगे। अब आ जाते हैं इस पूरी स्ट्रैटेजी में सबसे बड़ी चीज़ को समझने में। कभी-कभी क्या होता है, लोग नुकसान भी कर सकते हैं, मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ कैसे। एग्जाम्पल मैं यहाँ पर nifty का ले लेता हूँ, ओके, मैं यहाँ पे nifty फ्यूचर्स ही ले लेता हूँ।
ओके, मैंने फ्यूचर्स का चार्ट यहाँ पे खोल दिया। अब मैं आपको जो समझाने की कोशिश करूँगा उसे समझिए। एग्जाम्पल के लिए आप यहाँ पर देख रहे हो कि ठीक है, nifty के अंदर भी सिग्नल जनरेट हुआ, क्रॉसओवर हुआ, ज़बरदस्त एंट्री बनती है, good profits, good strategy is working amazing. But कुछ लोग क्या करते हैं, एक मिनट के टाइम फ्रेम पे ट्रेड करते हैं, एक मिनट पे, तीन मिनट पे। हो सकता है आप जितना ज़्यादा टाइम फ्रेम पे ट्रेड करोगे, आप पंद्रह मिनट पे ट्रेड करोगे, आपको कॉन्फर्मेशन और अच्छी मिल रही है। अगर आप पंद्रह मिनट के हिसाब से देखते हो तो आपको यहाँ पर क्रॉसओवर दिख रहा है, यहाँ पर ऑलमोस्ट यहाँ पर क्रॉसओवर दिख रहा है इसके बीच में, एंड वहीं पर आपको दिख रहा है कि super trend ने बोला भी और यहाँ से मार्केट गिर रही है। बट अगर आप सिर्फ एक मिनट पे देखोगे तो मार्केट में काफ़ी कुछ हो रहा है, super trend बीच में चेंज भी हो जाता है। एग्जाम्पल यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये बोल रहा है, इनफैक्ट आज ही ये बोल रहा है कि भैया खरीदो। अब कुछ लोग फंस जाएंगे। क्यों फंस जाएंगे? वो एक मिनट के टाइम फ्रेम पर देख रहे थे, आपने देखा कि चलो जी क्रॉसओवर भी है, super trend ने भी बोला मैं खरीद लेता हूँ, हाँ जी प्राइस थोड़ा बहुत ऊपर गया है, बट अल्टीमेटली आप क्यों फंस जाओगे? क्योंकि इसके बाद जब गिरावट आई है तो बहुत ही ज़बरदस्त गिरावट आई है, कुछ लोग बने रहते हैं ट्रेड में। इसके लिए आपको क्या करना चाहिए, यहाँ पर आपको पीसीआर को भी देखना चाहिए। पीसीआर का मतलब होता है put call ratio. Overall market आप आज कहाँ जाएगी ये हमें कैसे पता लग सकता है, ये देखिए यहाँ पे एक सॉफ्टवेयर मैं यूज़ करता हूँ Autotrender, मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है। तो यहाँ पर आप देखिए, मैं यहाँ पर डेरिवेटिव्स में जाऊँगा। Autotrender का लिंक हम डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में डाल देंगे, because ये कमाल का सॉफ्टवेयर है। क्यों कमाल का है, यहाँ पर देखिए, मुझे आज सुबह से दिख रहा था कि यहाँ पर Autotrender ने जो सिग्नल जनरेट किया वो सेल का सिग्नल जनरेट किया है। तो बीच में यहाँ पर vwap का सिग्नल बीच में बाय भी बोल रहा है, कभी आपको सेल भी बोल रहा है। अब कंफ्यूज क्यों नहीं होना, अगर मुझे ओवरऑल सेल का सिग्नल दिख रहा है तो एक चीज़ तो तय है कि आज मैं बाय नहीं करने वाला। अगर मैं options में ट्रेड करने वाला हूं तो मैं कॉल ऑप्शन में ट्रेड नहीं करने वाला। अगर मेरा पीसीआर ही नेगेटिव, एग्जाम्पल मैं bank nifty में ट्रेड करता हूं, मैं bank nifty खोल लेता हूं। अगर bank nifty का पीसीआर यहां पर बोल रहा है जी आज नेगेटिव है, सेल का सिग्नल है मार्केट में, और यहां पर पीसीआर इंप्रूव नहीं हो रहा, मतलब आपको ये समझना है यहाँ पे ये सिग्नल दे देता है डायरेक्टली, आज खरीदने की मार्केट है, आज बेचने की मार्केट है। अगर आज बेचने की मार्केट है तो आज कुछ हो जाए मैं बाय नहीं करूंगा, तो आप फंसोगे नहीं। क्योंकि कई बार क्या होता है लोग फंस जाते हैं। यहाँ पर ये मेरी ही स्ट्रैटेजी में आपको लगेगा कि हाँ जी सिग्नल जनरेट हुआ, और देखो स्ट्रैटेजी काम करती है। स्ट्रैटेजी की मैंने बैक टेस्टिंग आपको, आप कहेंगे कितनी भी देख लीजिए, अगर आप कितना भी पुराना चले जाइए, अगर आपकी सारी चीज़ें मैच हो रही हैं तो अल्टीमेटली एग्जाम्पल इस, इस एग्जाम्पल में देखिए, यहाँ पर नीचे से आपका क्रॉसओवर आया, क्रॉसओवर के बाद आपका सिग्नल जनरेट हुआ, बूम। तो ये स्ट्रैटेजी को आप कहीं पर भी बैक टेस्ट करके देख सकते हो। अगर आपको इस स्ट्रैटेजी को आप बैक, यहाँ पर देखिए क्रॉसओवर आया, एक आधा कैंडल के बाद आपको दिखता है कि ठीक है यहाँ पे सेल सिग्नल भी जनरेट हो गया, उसके बाद vwap से ऊपर है, मतलब vwap के पास जाएगा, बूम प्राइस नीचे। तो ये चाहे एक मिनट का टाइम फ्रेम हो चाहे पाँच मिनट का हो, मैं आपको एग्जाम्पल दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कि आपको ये समझना है। एग्जाम्पल यहाँ पर देखिए, नीचे से क्रॉसओवर आया, बट एग्जैक्टली यहाँ पर आपका Super Trend ने नहीं बोला, तो आप चाहें तो इसे छोड़ सकते थे। यहाँ पर नहीं बोला Super Trend ने कि खरीदो, Super Trend ने कुछ कैंडल्स के बाद बोला है, तो यू कैन अवॉइड दिस। अब कभी-कभी लोग इसमें फंस भी जाते हैं। मान लीजिए आपने यहाँ पे खरीदा, बट आपका तो स्टॉप लॉस हिट हो गया, इस कैंडल में आपका स्टॉप लॉस हिट हो गया, जबकि ट्रेंड चेंज नहीं हुआ, बट स्टॉप लॉस क्यों हिट हो गया? अगर आपने एंट्री यहाँ पर ले भी ली थी तो इससे पहले वाली कैंडल का लो ब्रेक हो गया, ब्रेक हो गया, आपका स्टॉप लॉस हिट हो गया, आपका हो गया सर स्ट्रैटेजी ने काम नहीं किया। पहली बात तो मैंने बोला कि क्रॉसओवर और आपका जो Super Trend है उसका सिग्नल साथ में जनरेट हो, देर में जनरेट हुआ, बट फिर भी अगर आपने एंट्री करी ये समझते हुए भी कि भाई vwap के पास अभी नहीं है प्राइस, vwap से नीचे तो जाएगा प्राइस ऊपर, जो गया भी, बट अब अल्टीमेटली ये स्ट्रैटेजी के अंदर ये देखना कि आज भाई दिन किस चीज़ का है। आज अल्टीमेटली अगर दिन ही सेलिंग का है, यहाँ पर पीसीआर के अंदर ऑप्शन का सिग्नल जो है वो सेल दिखा रहा है, तो अगर सेल दिखा रहा है तो मैं बाय तो नहीं करने वाला, इसीलिए आप फंसोगे नहीं। अगर सेलिंग का है तो जब सेल का Trade आएगा तब हम सेल करेंगे और हम ज़बरदस्त प्रॉफिट कमा सकते हैं। सो, ये अगर आपको समझ आ गया तो आपको बहुत अमेजिंग स्ट्रैटेजी समझ आ गई, जिसे मैं बोलता हूँ कि भैया Brahmastra Strategy है, बिकॉज आप इसका कभी भी बैक टेस्टिंग कीजिए, आप कितना भी पुराना जाके बैक टेस्टिंग कर सकते हैं। एग्जाम्पल यहाँ पर देखिए, क्रॉसओवर हुआ, सिग्नल जनरेट हुआ, सिग्नल जनरेट होने के बाद प्राइस ऊपर गया। और अब यहाँ पर एक चीज़ है कि अगर हम स्टॉप लॉस की बात करें, हमने एंट्री ली थी, स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ, आप बने रह सकते हो तब तक जब तक macd का इंटरसेक्शन दोबारा से ना हो। यहाँ पर हुआ, आप यहाँ पर निकल सकते हो, सो प्रॉफिट बन जाएगा। बीच में Super Trend चेंज हो सकता है, क्योंकि अगर एक बड़ी कैंडल इस तरीके से बन जाती है तो वो चेंज हो सकता है। बट अगर स्टॉप लॉस हिट नहीं हो रहा आप बने रह सकते हो, बट अगर स्टॉप लॉस हिट हो रहा है आप बाहर निकल जाओ। So this is a simple strategy जिस इंसान को आज की डेट में बहुत ज़्यादा टेक्निकल एनालिसिस की नॉलेज नहीं भी है, नया भी है, वो स्ट्रैटेजी को समझ सकता है और अपने लॉसेस को मिनिमाइज कर सकता है। यहाँ पर देखिए क्रॉसओवर होता है नीचे से, उसके बाद क्या होता है कि आपको सिग्नल जनरेट होता है, बहुत ऊपर है vwap, आप एंट्री ले लेते हो, vwap के पास तो प्राइस पहुंचेगा ही, और जब तक दोबारा क्रॉसओवर नहीं होता आप बने रहते हैं। यू मेक प्रॉफिट्स एंड आप पार्शियल प्रॉफिट्स बुक कर सकते हो बीच में। ऐसा नहीं है कि एंड में मुझे प्रॉफिट बुक करना है जब तक दोबारा से क्रॉसओवर नहीं आता, आप पार्शियल प्रॉफिट बुक कर सकते हो, बिकॉज हम क्या सभी ऐसा बोलते हैं कि प्रॉफिट्स आर प्रॉफिट्स, तो प्रॉफिट हो रहा है तो आप बुक कर सकते हो। सो, आप इस स्ट्रैटेजी को सबसे पहले खुद बैक टेस्ट कीजिए, बट सबसे इंपॉर्टेंट मैंने आपको बताया कि आप Autotrender का यूज़ कर सकते हो। इवन अगर आप stocks में भी Trade करते हो तो भी समझना ज़रूरी है कि यहाँ पर आपको इवन कमोडिटी में भी अगर आप Trade करते हो तो सारे सिग्नल्स मिल जाते हैं कि अल्टीमेटली आपको करना क्या है। आप अगर गोल्ड में Trade कर रहे हो, सिल्वर में कर रहे हो, क्रूड ऑयल में कर रहे हो, सो ओवरऑल आपको पता लग जाएगा कि आपको क्या करना है। एग्जाम्पल अगर यहीं पर मैं लूँ अगर आप यहाँ पर कॉपर में Trade करते हो तो लिखा हुआ आ गया कि you can sell below 646। अगर आप एल्यूमिनियम में Trade करते हो तो लिखा हुआ आ गया कि you can buy above 207। Similarly आपको यहाँ पर कमोडिटीज़ के बारे में भी पता लगता है, आपको stocks के बारे में भी पता लगता है। सो आपको काफ़ी सारी नॉलेज इस सॉफ्टवेयर में मिल जाती है, काफ़ी सारे सिग्नल्स आपको इस सॉफ्टवेयर में मिल जाते हैं। तो आपको ये सॉफ्टवेयर काफ़ी काम आएगा, तो इसीलिए मैंने आपको इसके बारे में बता दिया। बाकी आपको ये स्ट्रैटेजी कैसे लगी आप कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा।
सो आई होप आज ये स्ट्रैटेजी आपको बहुत ही अमेजिंग लगी होगी। वेल, इस तरीके की और भी कुछ स्ट्रैटेजीज हम आपके साथ शेयर कर सकते हैं, बट अगर आप बोलेंगे तो, तो आपको कमेंट करना पड़ेगा कि अगर आपको इस तरीके की और भी स्ट्रैटेजीज चाहिए। अब इस स्ट्रैटेजी को आपको जैसे मैंने बताया था कि आप पहले पेपर Trade कीजिए, आप बैक टेस्ट करके देखिए रिजल्ट्स आ रहे हैं तो आप इसे इंप्लीमेंट कर सकते हैं, जिससे आपको पता है जैसे मैंने बताया कि स्टॉप लॉस बहुत छोटा होता है और आपको जो टारगेट है वो बहुत बड़ा मिल सकता है। फाइनली Autotrender जो सॉफ्टवेयर मैंने यूज़ किया उसका लिंक डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में है, आप चाहें तो Autotrender को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बहुत ही इफेक्टिव सॉफ्टवेयर है। Finally I will see you in the next video. ये वीडियो को प्यार देने के लिए लाइक कर दीजिए, शेयर जरूर कीजिएगा जिससे ये स्ट्रैटेजी बहुत सारे लोगों तक पहुंचे और बहुत सारे लोगों का फायदा करवा पाए और उनके लॉसेस बहुत छोटे कर पाए। तो बहुत लोग लॉस करते हैं क्योंकि उन्हें कुछ पता नहीं होता कि वो क्यों Trade कर रहे हैं, किस स्ट्रैटेजी से Trade कर रहे हैं। So they will get to learn about a beautiful strategy. Finally Facebook पर वीडियो देख रहे हैं फॉलो कीजिए, यूट्यूब पर देख रहे हैं अपने आप ही सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन पे क्लिक कर दो, वरना आने वाली जो वीडियोस हैं मिस हो जाएंगी। So subscribe this channel, I will see you in the next video. Till that time you go self made.